Samsung Galaxy S24 FE launch होने वाला है अक्टूबर 2024 में और सिर्फ और सिर्फ चार महीने बचे हुए हैं और बहुत सारे लीक्स और रूमर्स आ रहे हैं। इसका मॉडल नंबर कंफर्म हो चुका है, दैट मींस ये 100% कंफर्म हो चुका है कि अक्टूबर 2024 में S24 FE launch होने वाला है। और इस video में मैं आपको सारा स्पेसिफिकेशन एंड features बताने वाला हूं, क्या-क्या अभी तक लीक्स और रूमर्स के थ्रू निकल कर आए हैं और क्या एक्सपेक्टेड स्पेसिफिकेशन एंड features होने वाला है वो भी मैं आपको बताऊंगा। So if you are interested to know about Samsung Galaxy S24 FE, then stay tuned. Let's get started. तो Samsung Galaxy S23 FE की बात करें, which was the predecessor of Samsung Galaxy S24 FE, ये smartphone लॉन्च हुआ था पिछले साल अक्टूबर 2023 में और उसके लगभग तीन महीने बाद मतलब जनवरी को लॉन्च हुआ था इसके फ्लैगशिप S सीरीज का smartphone, means Samsung Galaxy S24, 24 Plus and 24 Ultra. And most probably इस साल भी वैसा ही होने वाला है। और SAMSUNG के जो फैन एडिशन वाले smartphone होते हैं ना, वो बहुत ही ज्यादा पॉपुलर होते हैं। और एक मजे की बात बताऊं, ये smartphone जब लॉन्च होता है ना तो उस वक्त उतना पॉपुलर नहीं होता है। ये smartphone पॉपुलर होता है इसके छह महीने के बाद, जब इस smartphone का प्राइस ऑलमोस्ट हाफ हो जाता है। जब S23 FE launch हुआ था ना तो साठ हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पर लॉन्च हुआ था और जब इसका प्राइस घटा तो ये थर्टी टू थाउजेंड रुपीज पे फ्लिपकार्ट पे बिका था। बहुत कम हो चुका था प्राइस और उस वक्त ये smartphone बहुत सारे लोग खरीद रहे थे क्योंकि इतने सस्ते में SAMSUNG का फ्लैगशिप ग्रेड का smartphone मिल रहा था। Flagship camera, body, hardware, processor, सारी चीजें फ्लैगशिप ग्रेड की मिल रही थी, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने Samsung Galaxy S23 FE खरीदा। और सेम चीज S21 FE के भी साथ हुआ था, S20 FE के भी साथ हुआ था and most probably Samsung Galaxy S24 FE के भी साथ होने वाला है। खैर बात करेंगे कि इस smartphone में क्या स्पेसिफिकेशन features होने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रोसेसर में एक बड़ा चेंज किया गया है इस बार। इस बार आपको Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 नहीं बल्कि 8 Gen 3 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। और इंडिया में अगर आप हैं तो इंडिया में आपको Exynos वेरिएंट देखने को मिलेगा और Exynos को 2400 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, which will be similar to Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 processor. और जिस तरीके से Exynos अपने प्रोसेसर में काम कर रहा है ना, मुझे लगता है कि Exynos का 2400 प्रोसेसर बहुत अच्छा होने वाला है। हीटिंग इशू आपको ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि इस साल जो हमने मिड रेंज के SAMSUNG के दो smartphone अनबॉक्स किए थे उसमें थर्मल थ्रॉटलिंग टेस्ट में ग्राफ बहुत ही ग्रीन आया था और ये काइंड ऑफ अनएक्सपेक्टेड था मेरे लिए। और ये एक बहुत अच्छा इंडिकेशन है कि SAMSUNG जो है ना अपने प्रोसेसर में सुधार ला रहा है, हीटिंग इफेक्ट को कम कर रहा है और एफिशिएंसी को बढ़ा रहा है। बट हाँ, मुझे जहां तक पता है कि Exynos के जो प्रोसेसर होते हैं, जो SAMSUNG बताता है कि ये सिमिलर टू स्नैपड्रैगन प्रोसेसर है, वो सिमिलर तो कतई नहीं हो सकता है। परफॉर्मेंस आपको लगभग वैसा देखने को मिल जाएगा, बट हाँ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 के मुकाबले उससे इंफीरियर ही हो सकता है, उसका मुकाबला तो कभी नहीं कर सकता है वो। तो यहां से तो एक चीज साफ समझ में आ रहा है कि अगर प्रोसेसर इतना अच्छा होगा तो SAMSUNG कहीं ना कहीं से तो कॉस्ट कटिंग करेगा ताकि ये फैन एडिशन का smartphone सस्ते से सस्ते में लॉन्च किया जा सके। तो कॉस्ट कटिंग करेगा ये अपने कैमरा में, स्क्रीन में, बॉडी में और कुछ छोटी छोटी चीजों में जो कि बहुत ज्यादा नोटिसेबल नहीं है, जैसे कि फिंगरप्रिंट सेंसर अल्ट्रासोनिक के बजाय ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट सेंसर दे दिया जाएगा और इस तरीके से बहुत सारी छोटी छोटी चीजों में कॉस्ट कटिंग की जाएगी। सो स्टार्ट करते हैं कैमरा से। तो कैमरा इस बार आपको मेन सेंसर 50 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा, 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस एंड 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलेगा। उस तरीके से स्क्रीन में भी आपको कॉम्प्रोमाइजेशन देखने को मिल जाएगा। smartphone का साइज सेम रहेगा S24 प्लस के जैसा ही, बट हाँ स्क्रीन जो है वो छोटा हो जाएगा, मतलब बेजल्स बढ़ जाएंगे और चिन बढ़ जाएगा, जैसे कि S23 FE में मैंने आपको दिखाया था, बिल्कुल सेम टू सेम आपको S24 FE में आपको देखने को मिल जाएगा। और हाँ, एक और चेंज किया जाएगा इस बार, smartphone का जो ब्राइटनेस है वो 450 नीट्स का ब्राइटनेस था S23 FE में, बट S24 FE जो लॉन्च होगा उसमें आपको 1750 नीट्स का ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगा, जो कि मुझे लगता है कि बहुत अच्छा अपग्रेड है। ग्लास बैक तो आपको जरूर देखने को मिलेगा, बट मैट फिनिश देखने को नहीं मिलेगा। और जो बॉडी देखने को मिलेगा वो आपको ब्रश्ड एल्यूमिनियम देखने को मिल जाएगा, वैसा ही सेम टू सेम जैसा कि Samsung Galaxy A55 में देखने को मिला था, बिल्कुल वैसा ही बॉडी आपको देखने को मिलेगा। Android 15 out of the box देखने को मिल जाएगा और 4 साल का एंड्रॉइड अपडेट एंड 5 साल का सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलेगा। एक और जो सबसे बड़ा चेंज देखने को मिलेगा वो है बैटरी डिपार्टमेंट में। इस साल के Samsung Galaxy S23 FE में 4500 mAh की बैटरी देखने को मिली थी, बट बहुत सारे लीक्स मैंने देखे जिसमें 5000 mAh की बैटरी बताई जा रही है और बहुत सारे में 5500 mAh की बैटरी बताई जा रही है। पता नहीं क्या होगा, बट हाँ बैटरी में इंक्रीमेंट तो आपको जरूर देखने को मिलेगा, बट चार्जिंग कैपेसिटी में कोई भी इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिलेगा। सेम 25 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करेगा और इसमें आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले हैं। खैर जो भी हो, ये तो अभी लीक्स और रूमर्स हैं। smartphone जब लॉन्च होगा तो उसको हम खरीद के unboxing एंड रिव्यू करेंगे, जैसे हमने S23 FE का किया था, S21 FE का किया था, तो उसी तरीके से S24 FE को भी हम लोग खरीद के रिव्यू करेंगे। सो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ये video अच्छा लगे तो प्लीज video को लाइक करना और कमेंट में जरूर बताना कि आपके हिसाब से क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं इस smartphone में। That's all about this video. सलाम, my name is Shakir and I will see you in the next one.